आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं प्रशांत सेंगर। पहले एक अपील। देश भर में 18 वर्ष से अधिक आयु वर्ग के लिए सरकारी केंद्रों में निःशुल्क कोविड टीकाकरण अभियान जारी है। युवाओं से आग्रह है कि टीका जरूर लगवाएँ और अन्य लोगों को भी इसके लिए प्रोत्साहित करें। जब तक आवश्यक ना हो घर से बाहर ना निकलें और सुरक्षा के इन तीन सरल उपायों का पालन करें। मास्क लगाएँ, दो गज की सुरक्षित दूरी बनाए रखें और हाथ और चेहरा साफ रखें। कोविड संबंधी जानकारी और मार्गदर्शन के लिए राष्ट्रीय हेल्पलाइन नंबर शून्य एक एक दो तीन नौ सात आठ शून्य चार छह और एक शून्य सात पाँच पर संपर्क करें। और अब समाचार सुनिए। पहले मुख्य समाचार। केन्द्रीय मंत्री नितिन गडकरी का आज प्रदेश दौरा। इंदौर में लगभग ग्यारह हजार करोड़ रुपए की राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं का करेंगे भूमिपूजन और लोकार्पण। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI आज नई दिल्ली में रक्षा कार्यालय परिसरों का उद्घाटन करेंगे। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान आज प्रदेश के स्व सहायता समूहों के सदस्यों से करेंगे सीधा संवाद, कार्यक्रम मुख्यमंत्री निवास पर। और देश में शहरी नियोजन क्षमता में सुधार पर आज रिपोर्ट जारी करेगा नीति आयोग। और अब समाचार विस्तार से। केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी आज प्रदेश के दौरे पर आ रहे हैं। श्री गडकरी इंदौर के ब्रिलियंट कन्वेंशन सेंटर में लगभग ग्यारह हजार करोड़ रुपए लागत की राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं का भूमिपूजन और लोकार्पण करेंगे। इस कार्यक्रम में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, लोक निर्माण मंत्री गोपाल भार्गव और लोक निर्माण राज्य मंत्री सुरेश धाकड़ भी मौजूद रहेंगे। कार्यक्रम के दौरान भारत सरकार की महत्वाकांक्षी भारत माला परियोजना के तहत प्रदेश के पहले मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क की भी आधारशिला रखी जाएगी। केंद्र तथा राज्य सरकार के मध्य इंदौर से झाबुआ मार्ग में माचल गाँव के समीप एक 150 एकड़ में मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क बनाने के संबंध में अनुबंध हस्ताक्षरित किया जाएगा और ये लॉजिस्टिक पार्क बीओटी फार्मूले पर बनाया जाएगा। लॉजिस्टिक पार्क बनने से मध्य प्रदेश में उत्पादित होने वाली वस्तुओं को दूसरे राज्यों और देश के बाहर भेजना आसान हो जाएगा। प्रस्तुत है हमारे संवाददाता परितोष दीक्षित की ये रिपोर्ट।
केंद्रीय सड़क एवं परिवहन मंत्री नितिन गडकरी आज 16 सितंबर को रतलाम जिले के जावरा के समीप निर्माणाधीन दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे का निरीक्षण करेंगे। केंद्रीय मंत्री राजस्थान के बूंदी सवाई माधोपुर से रतलाम आएँगे। वे यहाँ एक्सप्रेसवे के निर्माण कार्यों का निरीक्षण करेंगे। ये एक्सप्रेसवे मध्य प्रदेश के विकास में वरदान सिद्ध होगा। इसके बन जाने पर प्रदेश के कई सीमावर्ती जिले दिल्ली और मुंबई से सीधे जुड़ सकेंगे। एक्सप्रेसवे के बन जाने से यहाँ औद्योगिक विकास को गति मिलेगी और इंदौर, उज्जैन सहित आसपास के जिले बड़े परिवहन सेंटर के रूप में विकसित हो सकेंगे। आकाशवाणी समाचार के लिए रतलाम से अदिति मिश्रा के साथ मैं परितोष दीक्षित।
प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी आज नई दिल्ली में कस्तूरबा गांधी मार्ग और अफ्रीका एवेन्यू स्थित रक्षा कार्यालय परिसरों का उद्घाटन करेंगे। श्री मोदी अफ्रीका एवेन्यू में रक्षा कार्यालय परिसर का दौरा करेंगे और सेना, नौसेना तथा वायुसेना के अधिकारियों से बातचीत करेंगे। नए रक्षा कार्यालय परिसरों में सेना, नौसेना तथा वायुसेना सहित रक्षा मंत्रालय और सशस्त्र बलों के लगभग सात हजार कर्मियों के बैठने की व्यवस्था होगी। ये भवन आधुनिक, सुरक्षित और कार्यप्रणाली की दृष्टि से सुविधाजनक होंगे। भवन संचालन के प्रबंधन के लिए एक एकीकृत कमान और नियंत्रण केंद्र भी स्थापित किया गया है। प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी तजाकिस्तान की राजधानी दुशांबे में कल शंघाई सहयोग संगठन एससीओ के वार्षिक शिखर सम्मेलन में भारतीय प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व करेंगे। विदेश मंत्री एस जयशंकर भी इस शिखर सम्मेलन में शामिल होने के लिए दुशांबे जाएँगे। एससीओ की बैठक में अफगानिस्तान संकट के साथ साथ इसके आंतरिक और बाहरी असर पर विस्तार से चर्चा होने की संभावना है। प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी की जन्मतिथि पर कल प्रदेश में टीकाकरण अभियान चलाया जाएगा। मंदसौर जिले में तीसरे दौर के इस अभियान में सत्तर हजार से अधिक टीकाकरण का लक्ष्य रखा गया है। जबलपुर में कोरोना वैक्सीन की पहली डोज लगाने के लक्ष्य को हासिल करने के लिए चलाए जा रहे टीकाकरण अभियान के दूसरे दिन कल पंद्रह हजार एक सौ पंचानवे व्यक्तियों को टीका लगाया गया। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कल राज्यव्यापी डेंगू महाअभियान डेंगू से जंग जनता के संग अभियान का शुभारंभ किया। इस मौके पर मुख्यमंत्री ने कहा कि डेंगू के बारे में सतर्कता रखें और बचाव के उपाय अपनाते रहें। श्री चौहान ने कहा कि हमने प्रदेश में जैसे कोरोना का नियंत्रण किया है, वैसे ही जनता के सहयोग से हम डेंगू को भी हराएँगे। मुख्यमंत्री ने डेंगू जागरूकता रथ को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। और अब बुलेटिन में वक्त हो चला है एक छोटे से अंतराल का।
कोविड 19 से बचाव और सुरक्षित रहने के तीन उपाय। मास्क लगाएँ, दो गज दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी रखें, हाथ और मुँह साफ रखें।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का समाचारों में स्वागत है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान आज राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन के तहत गठित स्व सहायता समूहों के सदस्यों से सीधा संवाद करेंगे। मुख्यमंत्री निवास पर सुबह साढ़े दस बजे आयोजित होने वाले संवाद कार्यक्रम में लगभग 500 महिला समूह सदस्य शामिल होंगे। साथ ही प्रदेश के सभी जिलों में ग्राम पंचायत स्तर पर समूह सदस्य भी कार्यक्रम में वर्चुअली शामिल होंगे। श्री चौहान स्व सहायता समूह सदस्यों से अनुभव साझा करने के साथ उत्पाद क्रेताओं से भी चर्चा करेंगे। पंचायत एवं ग्रामीण विकास विभाग के अधीन मध्यप्रदेश राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन में ग्रामीण क्षेत्रों में निवासरत निर्धन परिवारों की महिला सदस्यों को स्व सहायता समूहों से जोड़कर सामाजिक एवं आर्थिक सशक्तिकरण किया जा रहा है। मिशन द्वारा प्रदेश के लगभग चवालीस हजार ग्रामों में तीन लाख तैंतीस हजार समूहों का गठन किया गया है।
देश में संसद टीवी के रूप में नए सरकारी चैनल की प्रसारण सेवा कल से शुरू हो गई है। संसद टीवी का शुभारंभ प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी, उपराष्ट्रपति और राज्यसभा के सभापति एम वेंकैया नायडू और लोकसभा के अध्यक्ष ओम बिरला ने कल नई दिल्ली में आयोजित कार्यक्रम में किया। संसद टीवी के शुभारंभ पर प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी ने कहा कि जब संसद की कार्यवाही देश देखता है तो इससे सांसदों को बेहतर आचरण की प्रेरणा मिला करती है। लोकसभा और राज्यसभा टीवी को इस साल फरवरी में विलय कर दिया गया था और मार्च में संसद टीवी की शुरुआत करते हुए इसके सीईओ की नियुक्ति की गई थी। नीति आयोग आज देश में शहरी नियोजन क्षमता में सुधार पर एक रिपोर्ट जारी करेगा। नीति आयोग के उपाध्यक्ष डॉक्टर राजीव कुमार और शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान नीति आयोग के मुख्य कार्यकारी अधिकारी अमिताभ कांत की उपस्थिति में इसे जारी करेंगे। इस रिपोर्ट में स्वास्थ्य सुविधाओं से परिपूर्ण नगरों, शहरी भूमि के अधिकतम इस्तेमाल, मानव संसाधन क्षमताओं को बेहतर बनाने और नगरीय शासन को मजबूत करने जैसी सिफारिशें की गई हैं। नीति आयोग की इस रिपोर्ट में स्थानीय नेतृत्व का निर्माण, निजी क्षेत्र की भूमिका बढ़ाने तथा शहरी नियोजन शिक्षा प्रणाली को प्रगतिशील बनाने जैसे विभिन्न पहलुओं के बारे में भी सिफारिश की गई है। और अब इस बुलेटिन के कुछ समाचार संक्षिप्त में। मंदसौर में डेंगू और कोविड 19 महावैक्सीनेशन अभियान 3.0 के संबंध में जिला स्तरीय क्राइसिस मैनेजमेंट समिति की बैठक सुशासन भवन स्थित सभागृह में शाम को आयोजित की गई। ग्वालियर जिले के बेहटा पंजाबीपुरा में एकीकृत बागवानी मिशन के अंतर्गत लगभग साढ़े चौदह हेक्टेयर सरकारी जमीन पर राष्ट्रीय स्तर की आलू टिश्यू कल्चर लैब का निर्माण किया जाएगा। प्रदेश के उच्च शिक्षा मंत्री डॉक्टर मोहन यादव आज आगरमालवा जिले के सुसनेर स्थित शासकीय महाविद्यालय के छह अतिरिक्त कक्ष निर्माण तथा शासकीय महाविद्यालय सोयत के नवीन भवन निर्माण का भूमिपूजन करेंगे। खंडवा जिले के पंधाना स्थित जवाहर नवोदय विद्यालय में सत्र 2022-23 के लिए कक्षा नौवीं में प्रवेश हेतु ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। निःशुल्क ऑनलाइन आवेदन पत्र 31 अक्टूबर तक नवोदय विद्यालय समिति की वेबसाइट के द्वारा भरे जा सकते हैं। धार जिले के मनरेगा योजना में ग्राम पंचायत द्वारा कराए गए निर्माण कार्यों में अनियमितता को लेकर मुख्य कार्यपालन अधिकारी ने तीन रोजगार सहायकों को कारण बताओ नोटिस जारी किया है। और होशंगाबाद जिले में जिला प्रभारी ब्रजेंद्र प्रताप सिंह 17 और 18 सितंबर को जिले के दौरे पर रहेंगे। वे यहां एनएमवी होशंगाबाद के वैक्सीनेशन सेंटर में पौधरोपण भी करेंगे। अंत में इस बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी आज प्रदेश का दौरा करेंगे। इंदौर में लगभग ग्यारह हजार करोड़ रुपए की राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं का करेंगे भूमिपूजन और लोकार्पण। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज नई दिल्ली में रक्षा कार्यालय परिसरों का उद्घाटन करेंगे। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान आज प्रदेश के स्व सहायता समूह के सदस्यों से करेंगे सीधा संवाद। और देश में शहरी नियोजन क्षमता में सुधार पर आज रिपोर्ट जारी करेगा नीति आयोग। इस बुलेटिन में इतना ही। अंत में एक अपील, हमेशा ध्यान रखें, मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है जरूरी। नमस्कार।